नमस्ते दोस्तों वेलकम बैक टो माई चैनल तो बहुत दिन बाद मैं कार वीडियो शूट करें एक्चुल जो बात है वो है कि कार का मेरा जो बैटरी है उसका बहुत ज्यादा इशू है एक जो प्रब्लम मेरा था कि मोबाइल का जो इशू था वो मैंने सॉल्ब कर लिये है क लेकिन मैंने जो सोच के लिये थे उसमें थोड़ा सा इशू यह आ रहा है कि यह बहुत अच्छा इसका जो फोटोग्रैफी है बहुत अच्छा है बट इसमें लाइटिंग का बहुत जादे इशू रहते देखिए अभी मैं शूट कर रही थी थी थोड़ा बहुत तो पु जो है मैं अपलोगों के साल सिफ प्रॉब्लम और प्रॉब्लम कर रहा है कि मेरे बेटी है क्लस 10 में और उसको मुझे देखना पर रहा है तो इसलिए फेबरारी तक साय थोड़ा बहुत जो वीडियो से वो इर्रेगुलरी आने वाला है मैं कुछ भी नहीं कर पार रहू हू तो मैं आउटी थोड़ी देर बाद दिखा दियो कि वहां पर थोड़ा सा धूफ है तो इसमें अच्छा नहीं गा दिखने में और कार को मैं लेकर जाने हूं यह एक लेसंस वीडियो है चलिए आज का वीडियो फटाफर से स्टार करते हैं और लेस्स टार्ट वीडियो से अब लोग को पिंग बहुत ज्यादा अच्छा लगता है इस लेवने पे और एक सारी लिये हैं लेकिन वह उसका ब्लाउज अभी तक सील के नहीं आया तो मैंने यही पैने हैं आप लोग इसका फीड़बैक मुझे देए अब करते हैं अभी कम से कम आठ बत चुका है और सबसे बड़ी बात की अज बहुत अच्छा धूप है लेकिन मेरा कैमरा थोड़ा बहुत गरम हो जाता है इस वज़े से धूप के वज़े से लेकिन तो चले गारी को स्टार्ट निते हैं बैके का थोड़ा इश्यू है तो एक बार में स्टार्ट नहीं होगा पाता नहीं यह क्या हो रहा है तो चले है जिसके ऊपर बेस करके आप गारी की जो गियर है उसे आप चेंज कर सकते हैं तो हैंडब्रिक मैंने रिलीस कर दिये हैं और मैंने बैक गियर लगाए हैं लेकिन यह एक में रोड है तो मुझे इसको देखना पड़ेगा यह अब ठीक है अब मैं फर्स्ट गियर लगाऊंगी गारी में गारी की जो फैन है वो मैंने आफ करके रखे हैं क्योंगी गारी की फैन अगर चलेगी तो गारी में अब देखिए यह फर्स्ट गियर में चल रही है इसका साउंड देख लिए जैसे गारी ऐसा बोल रहे है कि मुझे सेकंड गियर दो देखिए आप सांड को फॉलो कीजिए यही आज का लेसंस है देखिए एक अलग साउंड है अब मैं जब सिप्ट कर दूँगी अब मैं जब सेकंड गियर शिप्ट कर दूँगी तो इसका साउंड बहुत ज्यादा नॉर्मलाइज हो जाएगा दिखा रहे हूं आप लोगो को फुल क्लच सेकंड गियर की जो साउंड है वो नॉर्मल हो चुकिए अब अगर करेशन में करूंगी सेकंड गियर की हिसाब से अगर एक्सलेरेशन ज्यादा हुई तो फिर फिर से यह चिल्लाएगा तो रुक जाहिए थोड़ा साउंड पॉलो किजिए गाय थोड़ा मुझे जले दिगा थोड़ा मुझे जले दिगा मैं aanप साउंड़ किजिए मैंने एक्सलेशन को जादा दे दी है किसाद से अगरोा जादा हरा है रुक को बहुत जादा यहां अप सुनरहे है chois अगर मैं इसको ठर्डरयचि यह शुप्कर गिना संट में आईगा अब देखिए में फुली नॉर्मलेस हो गई है देख पार है चकलाथ से में पैर नहीं हटा आरहे हूं आज मुझे बार बार शिप्ट करने पर देखिए अब देखिए थर्ड कियर में भी थोड़ा रोटरी को क्रॉस कर लेता है उसके पाथ में दिखा रहे हूं अब देखिए मैं प्रेंब मैं मैं फोटी की स्पीड थर्डी की स्पीड उनी की स्पीड नहीं बात कर रहे हूं मै dominant होगा झेपर कि उनॉर्याद कीज नहींडन के उपर है और साउंड जो है यह साउंड नॉर्मलाइज करने के लिए आपको फोर्ड गियर शिप्ट करना पड़ेगा यही है यही यही आज में आप लोगो को देना चाहते हैं कि हमेशा ना जब करना है अभी मुझे थर्ट के शिप्ट करना है विकास में रोटरी को प्रॉस करोंगी रोटरी को में घुमाने बादे हैं यही इसके में बादे ही थोड़ा बहुत आप लेकिश आरा होगा तो देखिए तो देखिए पिलाल यह गारी मेरा थर्ट इयर में है एक्षलेशन में बढ़ाय है गारी की आवास सुनिये, यह जो आवास हो रहा है न यह वो करके एक आवास हो रहा है, वो चला जाएगा, जब ही मैं इसको फोद गेर शिफ्ट करो, चला गया, चला गया, बिकॉस गारी खुद आपको बता देगी किया उसको क्या कौन सा गियर चाहिए, आजकल कर जो गारी ह है उसके तो गियर आपको दिखा देगा, कोई भी दिक्कत नहीं, आजकल अगर गारी सीखना है न बहुत एज़ी आप लोग सीख जाएगे, बट हमारे टाइम पर उतना नहीं था और मेरे पास तो वो सब गारी कभी नहीं थी, तो इसलिए मैंने जो सीख है, मुझे लगता है, उससे अगर आपको प्रॉपरली सीखना है, एक तो प्रैक्टिस, दूसरी है, मैनुवल कार में आप सीखिए, जहां पे डिजिटल मीटर में होता है, तो वहां पे होता है, होता है क्या, तो वहां पे वही एक बहुत ज़दा एज़ी होता है, कि आप समझ सेते हैं कि कि अमर्मलाइज हो जाए बिलकुल नॉर्मल जचेता, अब अगर मैं एकदम गारी को कम करके दिखा में लोग सामें इस में स्टॉप कर ट्रीतों फिर से हो, स्टॉप टीका अगर सीख़ आप सब में लोग से फिर से मैं स्टॉप जाते हो, घालते हैं क्योंकि यह आजका ल अगर मैं इस तरह से चला रहा हूँ, आवाज देखिए, कोई आवाज नहीं है, फिर्स्ट यह सपोर्ट कर रहा है, गारी भी बोल रहा है, इस स्पीश से अगर आप चलाते हो, तो आप फिर्स्ट यह में चलाओ, अगरी बोल रहा हूँ, अगरी बोल रहा हूँ, कोई भी स्पीश के बारे में बताऊंगी नहीं, बिकास मुझे साउंड देखे ही सीखना हूँ, एक तम नर्मले zdrowe है, अब मैं इसको एक्सलेशन जादा करे आप, सी, लिसन, अवाज कर रही है, Augen कर रही है, come on, third gear shift,र आप के हूआ है, फिर से जादा एक्सलिएशन जादा एक्सलिएशन आवास कर रही है देखिए देखिए आवास कर रही है 40 के उपर स्पीड है मेरा फोद गेर शिप्स नॉर्मलाइज़ जाओ आपको इस तरह से यूस करना है आप अगर इस तरह से यूस करेंगे गारी की फैन को मुझे चलानी परेग बिकास गारी गरम हो गई है तो चलिए अप मैं इसको रिवर्स ले लेती हूं थोड़ासा और गारी को मुझे घुसाना है पीछे देखिए एक कुट्टा है और कोई नहीं है वल नाव स्टॉप गारी फिर्स यह लगाए गारी में और अराम अराम से अराम अराम से गारी को थोड़ासा राइट साइड लेंगे हम अराम अर्श रॉप गारी को हम उसाएं रहें तोड़ा आगे पीछे देख लेंगे यहां पर एक पंदा जा रहें इसको जाने पहें रेटी को आप आप से रुम आप देची है सब्सक्राइब नैया किजिक्ट लिस दुट जरू लाइक कीजिए आप सुब्सक्राइब शुक्राइब लेक्स वीडियो की लिए जेरू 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 चैनल को सब्सकाव कि रिजी और हैंक ये सोब अच्छ पर वच्छ प्रवच ने टीक एर बाए